नमस्कार दोस्तों, Income Tax Act के अंतरगत जो Taxpayer Tax Odee करवाने के लिए लायबल है, उन्हें Tax Odee पो टाइमली सम्मिट करनी होती है, यदि वो लेट फाइल करते हैं, तो इसके लिए उन्हें Penalty भी Pay करनी होती है, दोस्तों इस केस में Income Tax Officer Penalty लगा सकता है, जो व्यक्ति की Total Sale या प्रूव कर देता है, माली जो के व्यक्ति Professional है, उसकी जो Gross Seat है, वो 50 Lakh से जादा है, तो उसे Tax Odee कराना होता है, यदि वो Tax Odee नहीं कराता है, तो 0.5% of the turnover या 1 Lakh 50,000, इनमेंसे जो फिगर सबसे कम हो, उसके Codings पे Penalty लगाई जा सकती है, यदि कोई Taxpayer Businessman है और उसकी Turnover Specify Limit से Exceed हो जाती है, तो उसे भी Tax Odee कराना होता है, इस Case में भी Maxim Penalty आप अपनी स्कीन पे Refer कर सकते हैं, Case 1 के Case में 1 Lakh 5,000 है, जबकि Case 2 के Case में 1 Lakh 50,000 की Maxim Penalty लगाई जा सकती है, दोस्तों, Income Tax के कुछ Case Law discuss कर लेते हैं, दोस्तों, ITAT के दोरा Decision दिया गया था, कि The Assessing Officer क दोरा Notice में Fault Specify नहीं किया गया है, तो Income Tax Act के इंतरिकत Penalty नहीं लगाई जा सकती है, यदि Assessy के दोरा Explanation दी गई है, कि Assessy के Accountant ने Books of Account handover किये बिना Suddenly Job को Left कर दिया था, तो उस Case में भी Penalty नहीं लगाई जा सकती है, कि Tax Order Complete नहीं किया है, इसके लाव High Court के दोरा भी Decision दिया गया था, कि दी Assessy का Audit Corporate Society Act के इंतरिक कंड़र्ट किया गया है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि Income Tax Act के इंतरिकत Audit Complete हो गया है, क्योंकि Income Tax Act के इंतरिकत Audit Charter Accountant के दोरा किया जाता है, Specified Format में, यानि कि Form No. 3CB, 3CD या 3CA, 3CD के इंतरिकत, इसलिए जब तक Specified Format मे Tax Audit पो नहीं दी जाती है, तब तक यह नहीं माना जा सकता कि Taxpayer ना Tax Audit की Compliance की है, इसलिए Penalty लगाई जा सकती है, यदि Account Department के Executives और Director अवेलेवल थे, Business करने के लिए SSC Company का, तो यह पली नहीं दी जा सकती कि SSC के गेंस्ट Criminal Proceeding चल रही थी और Director बिमार था, इसलिए Tax Audit के इंतरगत Penalty लगाई जा सकती है, क्योंकि reasonable cause नहीं है, यदि कोई Taxpayer इसलिए Books of Account Code दी नहीं करा पाया है, क्योंकि उसके Books of Account डेमेज हो गई थी flood में, तो इससे reasonable cause माना जाएगा, इसलिए Income Tax Audit के इंतरगत Penalty नहीं लगाई जा सकती, इसलिए IT AT 10 Decision दिया था, यदि कोई Taxpayer मान लिजी Advertising Agent है, उसका Bonafide I believe था, कि उसके द्वारा Commission income earn की जा रही है, जो कि specified limit से जादा नहीं है, इसलिए Tax Order नहीं होगा, लेकिन बाद में Income Tax Officer assessment करता है, और यह देखता है कि व्यक्ति के receipt specified amount से जादा हो गई है, और उसके उपर Penalty लगाता है, तो इस order को set aside कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सैसी के पास reasonable belief था, जिसकी वज़े से कि उसने Tax Order नहीं कराया था, Income Tax Act के अंतरगर Tax Order करवाने की requirement independent है, कि method of accounting कौन से इंपलाई किया गया है, टेक्स के द्वारा, इस परकार मान लिजी कोई builder है, उसके द्वारा project completion method adopt किया जाता है, लेक लगाई जा सकती है, penalty justifiable है, यदि कोई taxpayer मान लिजी कोई lab run कर रहा है, लेकिन उसके पास doctor की qualification नहीं है, तो क्या उसे tax audit कराना होगा, यह मानतों कि वो professional है, answer है नहीं, क्योंकि इस case में ITAT in a decision दिया है, कि इस case में व्यक्ति के बाद कोई qualification नहीं है, इसलिए से professional receipt नहीं, बलके business receipt माना जाएगा, और business के case में 1 crore से ज़्यादा की अधी turnover होती है, तो ही tax audit कराना होता है, इसलिए tax audit नहीं कराने की penalty case में नहीं लगाई जा सकती, दोस्तों यदि किसी taxpayer ने charter accountant के उपर believe किया है, और charter accountant ने dark side में रखा है SSC को, tax audit नहीं कराया है, तो क्योंकि इस case में penalty लगा taxpayer ने already charter accountant के against complete ICI में कर दी है, इस case में taxpayer entirely charter accountant की knowledge के उपर believe किया है, इसलिए एक bona fida reasonable cause है, जिसकी वज़े से कि वेक्ति tax audit नहीं करा पाया है, इसलिए tax audit नहीं कराने की penalty नहीं लगाई जा सकती, यदि कोई taxpayer stamp paper को sale करता है, licensed vendor है, और उसका इमाना है कि उससे सिर्फ commission ही मिलती है इसलिए उसने tax audit नहीं कराया है, तो इसे reasonable clause माना जाएगा, क्योंकि इसके लिए CBGT का circular भी है और ICI की guidelines भी है, इसलिए income tax की penalty नहीं लगाई जा सकती, यदि किसी व्यक्ति को gas lender की agency दी गई है, और वो principle to principle basis पर distribute करता है, यानि कि gas lender consumer को sale करता है, तो उस case में gas lender की sale, उसकी ही turnover मानी जाएगी, इस case में यदि taxpayer tax audit नहीं कराता है, और उसकी turnover specify limit से जादा होती है, तो उस case में penalty लगाई जा सकती है, income tax act के इंतरिगत, यदि assessing officer के दवारा assessment order में record नहीं किया गया है, कि taxpayer audit report नहीं ली है, तो उस case में जो penalty है, वो नहीं लगाई जा सकती है, क्योंकि assessment order में ही इसका mention नहीं किया गया है, इसके लिए high corner decision दिया था, यदि builder के दवारा company act के इंतरिगत audit report file की गई है, लेकिन income tax act के इंतरिगत कोई separate audit report file नहीं की गई है, तो income tax act के इंतरिगत penalty नहीं लगाई जा सकती, इसके लिए ITAT ने decision दिया था, यदि SST company के दवारा income tax की return online file की जाती ह और उसमें गलती से tax audit में no mention कर दिया जाता है, जबकि actually उसने tax audit करवाया था, तो उसके इसमें penalty नहीं लगाई जा सकती है, इसके लिए भी ITAT ने decision दिया था, यदि taxpayer का किसी or act के इंतरिगत भी audit हुआ है, तो उसे phone number 3CA, 3CD file करना होता है, और यदि किसी or act के इंतरिगत audit नही तो भी penalty नहीं लगाई जा सकती, income tax act के अंतरिगत, यदि income tax officer के द्वारा penalty लगाई जाती है, tax audit नहीं कराने की 10,000 पे से जादा, तो उसके इसमें उसे prior approval लेनी होती है, joint commissioner से, यदि ऐसा नहीं किया गया है, तो उसके इसमें matter को remand back कर दिया गया, high court के द्वारा, यदि कोई tax peer speculity share में transaction करता है, और उसकी turnover specified amount से जादा हो जाती है, तो उसे tax audit कराना होता है, यदि उसने ऐसा नहीं किया है, तो income tax act के अंतरिगत penalty लगाई जा सकती है, इसके लिए income tax appellate tribunal ने decision दिया था, यदि statutory auditor के द्वारा audit timely compete नहीं किया गया है, जिसकी वज़े से के tax audit report भी late हो जोई है, तो उसे reasonable cause माना जा सकता है, और income tax act के अंतरिगत penalty नहीं लगाई जा सकती, इसके लिए ITAT ने decision दिया था, यदि statutory के द्वारा proper books of account maintain किये गए है, partnership business के लेकिन audit नहीं किराया गया, क्योंकि accountant absent था, तो ये plea accept नहीं किया सकती, और income tax act के अंतरिगत penalty लगाई जा सकती ह tax audit नहीं किराने के लिए, यदि व्यक्ति के द्वारा future commodity में trading की गई है, जहांपे कि actual delivery नहीं होती है, तो भले ही amount specified amount से जादा है, तो भी tax audit करवाने के वशकता नहीं होती है, इसलिए penalty नहीं लगाई जा सकती, ITAT ने इसके लिए decision दिया था, यदि taxpayer के case में auditor point के जाना है, र GTR के द्वारा, या फिस state comment के द्वारा, और जिसकी वज़े से कि delay हो जाता है, तो income tax head के अंतरे penalty नहीं लगाई जाया सकती, कि taxpayer ने timely tax audit नहीं कराया था, यदि SSE professional है, और उसे partnership firm से salary मिलती है, यदि अमिनरेशन मिलता है, तो business and professional head के अंतरे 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 टेक्सेबल होता है यदि amount specified amount से जादा है, उस case में taxpayer को tax audit कराना है, यदि वासा नहीं करता है, तो उस case में penalty लगाई जा सकती है, income tax head के अंतरे लगाई जा सकती है, यदि taxpayer के द्वारा unsigned audit report upload कर दी गई है by mistake, तो एक irregularity है, जिसे के rectify किया जा सकता है, इसलिए income tax head के अंतरे लगाई जा सकती, य government maintenance of books of account के लिए, तो उस case में books of account को audit करने के लिए भी penalty नहीं लगाई जा सकती, यदि SSC cooperative society थी, और अलाबाद high code के order के according audit internal auditor से करवाया गया है, तो income tax official penalty नहीं लगा सकता, ये कहते हुए कि audit charter accountant से करवाना चाहिए था, income tax head के अंतरे टेक्स audit तभी कराना है, यदि income business and profession के अंतरे टेक्सिबल है, और amount specified limit से जादा हो जाता है, लेकिन यदि income business and profession के अंतरे नहीं आ रही है, माल लिजिए house property के अंतरे गत है, या capital gain के अंतरे गत है, तो tax audit नहीं कराना होता, इसके लिए high code ने decision दिया था, यदि taxpayer को income tax audit इसलिए कराना पड़ रहा है, क्योंकि उसकी share से income थी, और income tax officer के द्वारा assessment करते हुए, उसे business income आ लिया गया है, तो ये reasonable cause है, इसलिए इसके इसमें व्यक्तिन इदि tax audit नहीं भी कराया था, तो penalty नहीं लगाई जा सकती, इसके लिए ITAT ने decision दिया था, यदि assessi time से tax audit पोर नहीं file कर पाया, क्योंकि assessi का auditor बिमार था, तो income tax audit timely नहीं कराने की penalty नहीं लगाई जा सकती, income tax act के अंतरगत, इसके लिए high corner decision दिया था, यदि कोई व्यक्ति accommodation entry provide करता है, और उसके बाद ये नहीं कहा जा सकता, कि उसने commission basis पे ये entry provide की थी, इस case में जो gross amount व्यक्ति के दोरा receive किया गया है, उसे ही उसकी turnover माना जाएगा, यदि ये specified amount से जादा है, तो उस case में उसे tax audit कराना था, यदि ऐसा नहीं हुआ है, तो penalty return process की गई है, section 143.1.a के अंतरिगत, और tax audit नहीं कराने की penalty नहीं लगाई गई है, यदि section 271.b को invoke नहीं किया गया है, तो जब assessing officer assessment order finalize कर रहा है, उस वक्त भी a penalty नहीं लगा सकता है, इसके लिए high code नहीं order issue किया था, यदि असे के दोरा दो business किया जा रहे थे, यानि कि export business औ लिए तो tax audit करा लिया गया था, लेकिन share trading के business के लिए tax audit नहीं कराया गया था, तो इस case में penalty लगाई जा सकती है, लेकिन penalty लगेगी, सिर्फ जो share trading के business से turnover है, उसके उपर ही penalty लगाई जा सकती है, ना कि total turnover of the business पर, इसके लिए ITAT नहीं decision दिया था, यदि assessment के दोरा books of account तो timely auditor क दे दी गई थी, लेकिन auditor के दोरा timely audit नहीं किया गया है, तो इस case में penalty नहीं लगाई जा सकती, section 271B की, यानि की audit नहीं कराने की penalty नहीं लगाई जा सकती, क्योंकि इसे reasonable cause माना जाएगा, इसके लिए high corner decision दिया था, दोस्तों इस परकार, यदि आप timely books of account audit नहीं करवाते हैं, तो penalty लगाई जा सकती है, लेकिन अधिया आप reasonable cause प्रूर कर देते हैं, तो penalty नहीं लगते हैं, उमीद करते हैं, आपके लिए यानियूज useful रही होगी, किरपा लाई कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि सभी लोगों तक के जानकारी पहुंच पाए, और वो income tax के compliance कर पाएं, इमेल कर दीजिए, taxil-gmail.com पर, आप हमें telegram app CSF Basing taxil पर जोइन कर सकते हैं, थाके आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही फ्राप्त कर सकें,